दोस्तों, अगर आप कहीं से अकाउंटिंग का कोई कोर्स सीख रहे हो या फिर टैली या बीजी जैसे अकाउंटिंग सॉफ्टवेयर में आप प्रैक्टिस कर रहे हो तो ये आज की वीडियो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहने वाली है, क्योंकि इस वीडियो में हम आपको प्रैक्टिकल तरीके से बताएंगे भी जो अकाउंटिंग सॉफ्टवेयर होते हैं वो ऑटोमेटिक टैक्स की कैलकुलेशन किस तरीके से करते हैं, यानी कि वो कौन सा फॉर्मूला यूज़ करते हैं जिसकी वजह से टैक्स की कैलकुलेशन ऑटोमेटिक आ जाती है। तो ये सब कुछ आज आपको हम प्रैक्टिकल तरीके से माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल में फॉर्मूले के द्वारा भी हम आपको बताएंगे और आपको ये कैलकुलेटर में भी हम करके बताएंगे भी हम किसी भी वैल्यू की अमाउंट के ऊपर हम टैक्स के अमाउंट को किस तरीके से कैलकुलेट कर सकते हैं। तो दोस्तों, क्योंकि जो ज़्यादातर फ्रेशर स्टूडेंट होते हैं वो सबसे ज़्यादा गलती यही करते हैं क्योंकि वो अकाउंटिंग सॉफ्टवेयर के भरोसे बैठे रहते हैं। उनको पता है भी हमारा अकाउंटिंग सॉफ्टवेयर है वो टैक्स की अमाउंट की कैलकुलेशन बिल्कुल सही करता है, क्योंकि वहाँ पर हमने सब कुछ पैरामीटर इसका सेट किया होता है, जीएसटी का टैक्स रेट हमने दिया होता है, तो उसी के अकॉर्डिंग ये हमारा टैक्स की कैलकुलेशन बिल्कुल राइट करता है। लेकिन इसके पीछे लॉजिक क्या है, कौन सा फॉर्मूला यूज़ करता है, वो उनको नहीं पता। तो दोस्तों, इस टाइप के क्वेश्चन आपको किसी भी कंपनी में इंटरव्यू के दौरान भी पूछे जा सकते हैं, या फिर अगर आप किसी कंपनी में अकाउंटिंग जॉब के लिए जाओगे तो वहाँ पर आपको कहीं पे भी मैनुअल इनवॉइस भी तैयार करना पड़ सकता है। तो अब आपको इंटरव्यू के दौरान ये भी पूछा जा सकता है भी मान लीजिए कोई भी ऐसा प्रोडक्ट है, जैसा एग्जांपल के लिए हम ये ले लेते हैं भी कोई भी एक प्रोडक्ट है और उस प्रोडक्ट का जो नेट रेट है वो 100 रुपये है और उसके ऊपर जीएसटी है 5% की, तो आप इसकी टैक्सेबल रेट इसका किस तरीके से बनाओगे और उसकी टैक्स की अमाउंट को आप किस तरीके से अलग करोगे, तो कौन सा फॉर्मूला आपको यूज़ करना है। या फिर आपको ये बात बोल दी जाए भी इस प्रोडक्ट की जो बेसिक वैल्यू है ये 95 रुपये 24 पैसे है और इसके ऊपर आपको 5% का जीएसटी टैक्स ऐड करना है, तो उस वक्त आप कौन सा फॉर्मूला यूज़ करोगे। या फिर आपने काफ़ी सारे इनवॉइस देखे होंगे जहाँ पर ये इस टाइप की जीएसटी की कैलकुलेशन होके आती है, तो ये कैलकुलेशन किस तरीके से होती है, कौन सा फॉर्मूला सॉफ्टवेयर ऑटोमेटिक यूज़ करता है, तो ये सारी बातें आज आपको इस वीडियो में प्रैक्टिकली देखने को मिलने वाली है। तो अगर आप एक नए अकाउंटेंट हो तो इस वीडियो को आप स्किप बिल्कुल भी मत करना, पूरा कंप्लीट देखना, तभी आप प्रॉपर माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल के फॉर्मूले को समझ पाओगे और आप इस कैलकुलेटर के द्वारा हम किस तरीके से कैलकुलेट कर सकते हैं, आप अपने मोबाइल के कैलकुलेटर में किस तरीके से कैलकुलेशन कर सकते हैं, तो ये सब कुछ आपको इस वीडियो को कंप्लीट देखने के बाद ही पता चलेगा। वीडियो अगर आपको अच्छी लगे तो लाइक कर देना, दोस्तों के साथ शेयर भी कर देना। अगर आप इस चैनल पर पहली बार आए हो तो चैनल को भी जरूर सब्सक्राइब करना, नोटिफिकेशन बेल को प्रेस करके ऑल पर क्लिक कर लेना ताकि हमारी आने वाली नई नई वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंचे। तो नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त मोहन सुथार और स्वागत आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल पे। तो शुरू करते हैं आज का ये वीडियो।
तो दोस्तों, जैसा कि आपने इस वीडियो के थंबनेल पे देखा भी किसी भी प्रोडक्ट का 450 रुपये रेट है और वो जीएसटी 18% का प्रोडक्ट है। तो इस 450 रुपये पे हम इसकी बेसिक अमाउंट को किस तरीके से अलग करेंगे और इसकी टैक्स की अमाउंट को किस तरीके से अलग करना है, तो ये हम सबसे पहले एक बार टैली जैसे सॉफ्टवेयर में करके देखेंगे और फिर आपको इसके पीछे बेसिक फॉर्मूला क्या लगेगा वो आपको हम माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल में और कैलकुलेटर में दोनों में आपको प्रैक्टिकल तरीके से बताएंगे। तो आप वीडियो को कंप्लीट देखना। तो इसके लिए हम वाउचर पे चलते हैं। अब मान लीजिए हम सेल वाउचर पे चलते हैं। प्रोडक्ट हमारे पास जीएसटी 18% का ये प्रोडक्ट है और एक प्रोडक्ट है। अब मान लीजिए इसका जो नेट रेट है, यानी कि जिस अमाउंट के अंदर टैक्स इंक्लूड होता है वो हमारा नेट प्राइस होता है। तो जैसा कि आपने अभी थंबनेल में देखा, अभी 450 रुपये का जीएसटी 18% वाला प्रोडक्ट है। तो इसकी बेसिक वैल्यू क्या रहेगी, तो हम डालते हैं यहाँ पे 450 रुपये। तो हम जैसे 450 रुपये हमने डाला तो आप देख रहे हो इस सॉफ्टवेयर ने इस 450 रुपये की जो बेसिक वैल्यू है, यानी कि टैक्स की अमाउंट को अलग करने के बाद जो इसकी बेसिक वैल्यू बचेगी वो 381 रुपये और 36 पैसे बन गई। अब आपने देखा सॉफ्टवेयर ने तो ऑटोमेटिक कैलकुलेट कर दिया, यहाँ पर जो दिमाग लगा वो अकाउंटिंग सॉफ्टवेयर का लगा, लेकिन एक फ्रेशर अकाउंटेंट को ये बात पता होनी चाहिए कि अब इसके पीछे फॉर्मूला क्या यूज हुआ है। चलो हम चलते हैं आगे एक बार और उसके बाद में हम चलते हैं इसके टैक्स के अमाउंट पे। तो टैक्स हम यूज़ करते हैं CGST tax को और SGST tax को। तो आप देख रहे हो अब इनका जो टैक्स है वो 34 रुपये और 32 पैसे, 34 रुपये और 32 पैसे, और इसकी टोटल अमाउंट आप देख रहे हो 450 रुपये। यानी कि अगर हम बात करें तो इसकी जो बेसिक वैल्यू है वो 381 रुपये 36 पैसे और टैक्स की अमाउंट बन गई ये CGST और SGST। तो अब हम चलते हैं एक्सेल पर। तो एक्सेल पे हम एक बार सभी को एक बार हम इनको यहाँ से हटा देते हैं। तो सबसे पहले हम आपको दिखाते हैं 18% वाले इसी फॉर्मूले को, फिर आपको 5% का, 12% का और 28% का भी हम यूज़ करना बताएंगे। क्वांटिटी एक है, नेट रेट बोला गया था 450 रुपये का, जीएसटी उसके ऊपर है 18% की। तो अब हमें टैक्सेबल रेट, तो आप देख रहे हो टैक्सेबल रेट, तो हम इसको टैक्सेबल रेट भी बोल सकते हैं क्योंकि जो नेट रेट है, नेट रेट का मतलब टैक्स इंक्लूड अमाउंट। तो इस 450 रुपये में आपका जो जीएसटी अमाउंट टैक्स रेट है 18% का वो इंक्लूड है, यानी कि 18% टैक्स इस 450 रुपये में लगा हुआ है। तो अब हमें 18% के टैक्स के अमाउंट को अलग करना है और इसकी बेसिक वैल्यू ऑटोमेटिक आ जाएगी। अब इसके पीछे फॉर्मूला सॉफ्टवेयर ने क्या यूज़ किया है तो हम आपको बताते हैं। तो सबसे पहले आपको इक्वल का निशान दबा देना है, 450 रुपये की अमाउंट है। अब इसको हम करेंगे इंटू 100, यानी कि 100 से गुणा करेंगे। उसके बाद डिवाइड यानी कि भाग हम करेंगे। आपको जीएसटी देखना है कितने परसेंट की जीएसटी है, 18% की, तो इसमें हम 100 और प्लस कर देंगे तो 118 हो जाएगा।
तो आप देख रहे हो जैसे हमने 18 किया तो ये 381 रुपये और 36 पैसे इसका बेसिक वैल्यू आ गई, या आप इसको टैक्सेबल वैल्यू इसकी आप बोल सकते हो। टैक्सेबल वैल्यू का मतलब इस अमाउंट में अभी टैक्स ऐड नहीं है, इसके ऊपर अभी टैक्स लगने वाला बकाया पड़ा है। तो ये 381 रुपये 36 पैसे, तो ये हमारी सॉफ्टवेयर ने कैलकुलेट करी थी 381 रुपये और 36 पैसे की। अगर हम इस कैलकुलेटर की बात करें तो 450 रुपये और इसको हम करेंगे गुणा 100 से, यानी कि इंटू 100, और उसके बाद हम करेंगे इसको भाग कितने परसेंट, जितने परसेंट की जीएसटी है उसमें 100 प्लस करके, तो भाग 118, क्योंकि 18% का टैक्स इंक्लूड है तो भाग करेंगे 118 से। तो आप देख रहे हो इसकी जो कैलकुलेशन होके आई है वो भी 381 रुपये और 36 पैसे, क्योंकि 35 पैसा आ रहा है और 35 पैसा के आगे की जो वैल्यू है वो 59 है, यानी कि ये 50 से प्लस की वैल्यू है, तो ये एक पैसा इसके अंदर ऐड हो जाएगा, तो 381 रुपये और 36 पैसे। तो ये तो था नेट प्राइस में से इसकी टैक्सेबल वैल्यू निकालना। अब बात आती है जैसा कि इस अकाउंटिंग सॉफ्टवेयर ने टैक्स के अमाउंट को अलग अलग कर दिया, यानी कि 18% का प्रोडक्ट है तो 9% की वैल्यू ये होगी और 9% ये वैल्यू होगी। तो अब हम इसकी वैल्यू को किस तरीके से कैलकुलेट करेंगे, तो अब CGST tax हमें निकालना है, तो CGST tax किस वैल्यू पे निकलेगा, टैक्सेबल वैल्यू पर। तो इसके लिए फॉर्मूला हम क्या यूज़ करेंगे, सबसे पहले इक्वल का निशान हम दबाएंगे और उसके बाद में आपको करना है टैक्सेबल रेट पे क्लिक इनटू, अब आप 100% 18% भी आप कर सकते हो या फिर आप 9% भी कर सकते हो। अगर आप 18% करते हो तो आप डिवाइड करना पड़ेगा 2 से, यानी कि भाग 2। अब इंटू 18% पे आप क्लिक कर दो। जैसे हमने 18% पे क्लिक किया तो इसने पूरा 18% का टैक्स है जो निकाल दिया। अब हमें टैक्स निकालना है आधा आधा, क्योंकि 9% CGST और 9% SGST का, तो हम इसको कर देंगे भाग 2, यानी कि आधा हो जाना चाहिए, तो 34 रुपये 32 पैसे। इसी तरीके से हम SGST की कैलकुलेशन करेंगे, 381 इंटू 18% डिवाइडेड बाई 2, यानी कि ये भी आधा हो जाना चाहिए। और अब इसकी टोटल वैल्यू की अगर हम बात करें तो हम टैक्स की अमाउंट को और प्लस बेसिक वैल्यू को जोड़ देंगे तो आप देख रहे हो 450 रुपये की वैल्यू हमारे पास आ गई। तो अब हमने भी यहाँ पे जो टैक्स की वैल्यू है जो 34 रुपये 32 पैसे और 34 रुपये 32 पैसे हमने निकाली है, और सॉफ्टवेयर ने भी आप देख रहे हो 34 रुपये 32 पैसे और 34 रुपये 32 पैसे की कैलकुलेट करी है, क्योंकि सॉफ्टवेयर ऑटोमेटिक करेगा, इसके पीछे फॉर्मूले ऑटोमेटिक लगे होते हैं, ये उस फॉर्मूले के बेस पे वर्क करता है। तो आपका इसके पीछे का लॉजिक आपको पता होना चाहिए कि ये कैलकुलेट कर किस तरीके से रहा है।
तो ये तो फॉर्मूला था हमारा भी हमें ये बात बोल दी जाए भी नेट रेट में से आपको टैक्सेबल वैल्यू अलग करनी है और टैक्स के अमाउंट को अलग करना है, तो हम इस तरीके से कर सकते हैं। अब मान लीजिए अगर आपको कोई बात बोल दीजिए भी 12% का प्रोडक्ट है तो आप वैल्यू एक 450 रुपये और 12%। तो अब इस कंडीशन में हमें क्या करना पड़ेगा कि सबसे पहले 450 रुपये की बेसिक वैल्यू हमें निकालनी पड़ेगी। तो बेसिक वैल्यू निकालने के लिए सेम वही फॉर्मूला भी 450 इंटू 100 डिवाइडेशन बाई जितने परसेंट की जीएसटी है उसमें 100 प्लस कर देंगे, 112 एंटर प्रेस करेंगे तो ये 401 रुपये और 79 पैसा इसके टैक्सेबल वैल्यू आ गई। तो इसी तरीके से हम इसके टैक्स की कैलकुलेशन करनी है। तो टैक्स की कैलकुलेशन करने के लिए हमें इसको इंटू इसके ऊपर टैक्स कैलकुलेट करते हैं। तो इसके लिए इक्वल का निशान दबाएंगे। अब 401 रुपये और 79 पैसे के ऊपर हमें टैक्स लगाना है, तो 401 रुपये 79 पैसा इंटू 12% भाग 2, जैसे भाग 2 करेंगे तो ये 6% रह जाएगा और इसी तरीके से ये फॉर्मूला हमारा रह जाएगा 401 इंटू 100 सॉरी इंटू 12% भाग 2, तो ये 24 रुपये 11 पैसे। अगर हम तीनों के अमाउंट को हम प्लस करेंगे और तो ये 450 रुपये नेट वैल्यू आ जाएगी। तो इसी तरीके से हम यानी कि ये हमारी है जो नेट रेट, यानी कि इस अमाउंट के अंदर टैक्स इंक्लूड है, तो अब ये अमाउंट हमारी बन गई टैक्स एक्सक्लूड। एक्सक्लूड का मतलब अब इस अमाउंट के ऊपर तो अभी टैक्स लगेगा और इस अमाउंट के अंदर हमारा टैक्स है जो लगा हुआ है, ऑलरेडी लगा हुआ है। तो ये हमारी इंक्लूड है और ये हमारी एक्सक्लूड है। आप इसको नेट भी बोल सकते हो, आप इसको टैक्सेबल भी बोल सकते हो, दोनों का मतलब सेम ही है। यानी कि ये टैक्सेबल, टैक्सेबल का मतलब भी इस वैल्यू के ऊपर अभी टैक्स लगने वाला है। तो आप ऊपर देख रहे हो कॉलम को भी आपको हिसाब पता चल जाएगा नेट रेट, यानी कि ये नेट है, और यहाँ पर आप देख रहे हो टैक्सेबल रेट। तो टैक्सेबल का मतलब इस अमाउंट के ऊपर अभी आपका टैक्स और लगेगा। तो इसी तरीके से जैसा कि हमारे पास ये एक इनवॉइस है, इस इनवॉइस के अंदर भी हमारे पास कुछ प्रोडक्ट है। तो आप देख रहे हो ये हमारे पास फर्स्ट प्रोडक्ट है, क्वांटिटी इसकी 24 है और इसका 176 रुपये टैक्सेबल रेट है। तो अगर हम इसकी कैलकुलेशन करें तो आप देख रहे हो यहाँ पर इसके अंदर 6% का जो टैक्स है वो 253 रुपये 45 पैसे और 253 रुपये 45 पैसे ये इसके ऊपर टैक्स लगा हुआ है। और इसकी जो नेट वैल्यू बन गई वो बन गई 4731 रुपये। तो अब ये कैलकुलेशन किस तरीके से हुई है इसको भी हम आपको एक्सेल में करके बताते हैं। अब मान लीजिए प्रोडक्ट क्वांटिटी है 24 और जीएसटी इसका जो जीएसटी रेट है वो है 12% का।
अब GST 12% का है तो और इसकी जो क्वांटिटी है 24। अब इसका एक का जो रेट है, अगर आपको इस बात का पता करना हो भी 176 रुपये की ये जो अमाउंट आई है ये नेट है या फिर टैक्सेबल है, तो सबसे पहले आपको करना क्या होगा, जितनी अमाउंट आपको फाइनल अमाउंट जो दिखाई दे रही है 4731 रुपये, उसमें आपको क्वांटिटी से मल्टीप्लाई करके देख लेना है। तो एक बार हम करके देख लेते हैं भी 4731 डिवाइड बाई 24, तो आप देख रहे हो 197 रुपये 12 पैसे की वैल्यू आई है पर पीस की, लेकिन हमारे पास यहाँ पर आ रही है 176 रुपये की। तो इसका मतलब ये जो अमाउंट है हमारी ये टैक्सेबल अमाउंट है, तो यानी कि इस अमाउंट के अंदर तो हमारा टैक्स इंक्लूड है और इस अमाउंट के ऊपर अभी टैक्स लगेगा। तो हम इसको करेंगे, इसकी जो वैल्यू है वो 176 रुपये। अब 176 रुपये है तो 176 अगर 24 अगर हम करेंगे तो हमारी जो बेसिक वैल्यू है वो आ जाएगी 4224 रुपये की, यानी कि ये टैक्सेबल वैल्यू आई है और इसके ऊपर हमें टैक्स लगाना है 12% का, तो इंटू 12%, तो ये पूरा हमारे पास टैक्स आ गया। अब इस टैक्स की अमाउंट को और इस बेसिक वैल्यू को अगर हम ऐड करेंगे तो ये 4730 रुपये और 88 पैसे आ जाएगा। और आप यहाँ पर देख रहे हो ये भी 4731 रुपये, यानी कि 20 पैसे इस सॉफ्टवेयर ने अपने आप ही राउंड ऑफ कर दिए हैं। तो अगर हम इसको टैक्स को डिवाइड करें दो भागों में अगर हम करें तो आप इसकी अलग अलग कैलकुलेशन भी हम कर सकते हैं, बी डिवाइडेशन बाई 2 और इसको भी हम सेम इसी तरीके से इंटू 12% भाग 2। और अब हम इसकी कैलकुलेशन करें दोनों टैक्स और बेसिक वैल्यू को, तो हमारे पास इसकी जो वैल्यू आनी है वो 4730 रुपये और 88 पैसे। और इसमें जो टैक्स की कैलकुलेशन हुई है 253 रुपये 44 पैसे और 253 रुपये 44 पैसे की। तो यहाँ पर भी आप देख रहे हो 253 रुपये 45 पैसे और 253 रुपये 45 पैसे, यानी कि ये जो दो डिफरेंस आ रहा है वो CGST और SGST tax में ऑटोमेटिक पूरा कर दिया है। तो ये 10-20 पैसे का आपका एक्सेल के फॉर्मूले में या दूसरे एक दूसरे के अकाउंटिंग सॉफ्टवेयर में इतना डिफरेंस आपका चलता रहता है। तो इस तरीके से ये जो बैकग्राउंड में फॉर्मूले जो सॉफ्टवेयर यूज़ करता है वो इसी टाइप के ही यूज़ करता है। तो अब हम बात करें टैक्स इंक्लूड की और एक्सक्लूड की। तो अभी हमने जैसे बात करी जो नेट रेट होता है वो टैक्स इंक्लूड अमाउंट होती है और जिस अमाउंट के ऊपर टैक्स अभी हमें लगाना होता है वो टैक्स एक्सक्लूड अमाउंट बोली जाती है। इसको आप टैक्सेबल भी बोल सकते हो, टैक्स एक्सक्लूड अमाउंट भी हम कह सकते हैं। तो दोस्तों I hope कि आज की वीडियो से ज़रूर आपको कुछ सीखने को मिला है। वीडियो अगर आपको पसंद आई हो, नॉलेजेबल लगी हो तो वीडियो को लाइक देख के ज़रूर जाना। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक और नए इंपॉर्टेंट टॉपिक के साथ।